इतिहास में गांधी जी एंड गोडसे ये दो ऐसे किरदार हैं, ऐसे कैरेक्टर हैं जिन पर कई तरह के आरोप लगे हैं। गांधी जी पे बहुत सारे आरोप लगे लेकिन उनको मौका नहीं मिला। आज के जो युवा पीढ़ी है उनको भी जानना चाहिए कि गोडसे कौन है, भाई क्यों ऐसे किया उसने। ऐसे गोडसे उनके साथ भी बड़ा अन्याय हुआ और फिल्म देखी नहीं है, सिर्फ ट्रेलर पे ये रिएक्शन कर रहे हैं। तो इससे पता चलता है कि उनका पर्पस कुछ और है, उनका मकसद कुछ और है। ये मामूली फिल्म नहीं है। मैंने जितनी फिल्में बनाई है सबसे मुश्किल फिल्म है ये, तलवार के धार पर चलने वाली फिल्म है। आपने मुझे मौका दिया बोलने के लिए यहाँ। ज़रूरी इसलिए है कि इतिहास में गांधी जी एंड गोडसे ये दो ऐसे किरदार हैं, ऐसे कैरेक्टर हैं जिन पर कई तरह के आरोप लगे हैं। जैसे गांधी जी को मानने वाले हैं, पूजा करने वाले भी हैं, उसी तरह से गांधी जी के लिए बुरा भला भी कहते हैं बहुत सारे लोग हैं। रिसेंटली तो अभी हाल में तो बहुत ही ज़्यादा मैं सुनने में आता है मुझे। उसी तरह से गोडसे के लिए भी बहुत सारी चीज़ें कह, कह, कही जाती है, गोडसे के नाम भी देते हैं कि उसे आतंकवादी तक लोग बोल देते हैं। तो मुझे ऐसा लगा एक ऐसा मंच खड़ा किया जाए, दोनों को एक मंच पे लाया जाए और दोनों अपने अपने विचार रखें, उस पर तर्क करें, बहस करें। इससे कई लोगों को जवाब मिल जाएंगे, जानने का मौका मिलेगा गांधी जी को भी और गोडसे को भी। इससे पहले वो उनके लिए कुछ बुरा भला कहें तो सोचने लगेंगे, क्या सच में वो गांधी जी को जानते हैं, गोडसे को पहचानते हैं, वो वो कौन है? और दोनों के साथ मुझे ऐसा लगता है काफ़ी अन्याय हुआ है। गांधी जी पे बहुत सारे आरोप लगे लेकिन उनको मौका नहीं मिला उस आरोपों के बारे में कुछ कह सके, बता सके, वो उनकी हत्या हो गई। उसी तरह से गोडसे उनके साथ भी बड़ा अन्याय हुआ। उन्होंने स्टेटमेंट दी, कोर्ट में अपनी दलील दी, बताया, वजह बताई उन्होंने किन हालात में क्यों उन्हें ये कदम उठाना पड़ा। वो पहले कोई किसी के पहले तो हत्या नहीं की थी, वो सर नॉन क्रिमिनल तो नहीं है वो, वो क्यों किया इन्होंने, लेकिन उसकी आवाज़ को दबा दी गई। ये मुझ-, मुझे ऐसा लगता है गलत है और लोकतंत्र में, प्रजातंत्र में ये बात ठीक नहीं है। हर आदमी को अपने बात करने का हक है और जो सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, उनको एक अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। आज के जो युवा पीढ़ी है उनको भी जानना चाहिए कि गोडसे कौन है, भाई क्यों ऐसे किया उसने। तो ये फिल्म जो है वो मंच, वो प्लेटफॉर्म इन दोनों कैरेक्टर को देती है कि दोनों अपने अपने विचार को रखें और देखने वाले उनको समझें और जो भी सोचे, जो भी फैसला करें उनके ऊपर है। But at least we as a maker, मैंने और हमारे राइटर, हमने पूरी कोशिश की है दोनों के साथ ईमानदारी के साथ। फॉर एग्जाम्पल मेरे व्यक्तिगत जो भी मेरा चॉइस हो, मैं क्या करूँ, लेकिन फिल्म के दौरान बनाते हुए दोनों के साथ हमने न्याय किया है, दोनों के विचारों को एज it is मंच पे लाए हैं, ले आए हैं पर्दे पर। गांधी जी के कथन पर दो फिल्म मैंने बनाई है, दामिनी और घातक, दोनों गांधी जी के कथन पर बनाई है। और इस फिल्म में भी हमने गांधी जी की कहीं भी अवमानना नहीं की है।
तो इसलिए मैंने पूरा ध्यान रखा है, कहीं भी गांधी जी के अपमान न हो, उनकी बातों को रखा है मैंने, but deliberately we have not done. हमने कहीं भी गांधी जी को कम नहीं किया है, ना उनके लिए कुछ बुरा किया है, या उनको देख के, फिल्म को देख के लोगों को लगे अरे यार नहीं, पूरी इज्जत दी है। एट द सेम टाइम godse के साथ जो अन्याय हुआ है उस पर भी मैं रोशनी डालना चाहता हूँ, क्योंकि वो गलत है, एक तरफा नहीं होना चाहिए। वो शादी के दिन उसने भी जो किया है, जो कहा है, वो भी लोगों के सामने आना चाहिए। तो सच क्या है, और सच की खोज हमने काफ़ी स्टडी किया है, काफ़ी रिसर्च करके ये फिल्म बनाई है। तो उसमें कई लोगों को बहुत सारे जवाब मिल जाएंगे, और जो हेट कर रहे हैं या गांधी से नफरत करते हैं वो भी ज़रा सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। उसीलिए फिल्म बनाई है, फिल्म बनाने का पर्पस ही वो है, वरना क्यों इतना बड़ा रिस्क लूंगा मैं। ये मामूली फिल्म नहीं है, मैंने जितनी फिल्में बनाई है सबसे मुश्किल फिल्म है ये, तलवार के धार पर चलने वाली फिल्म है। अगर मैंने ज़रा गलती की, ज़रा पार्शलिटी की कि गांधी जी तो झुक गया या godse की तरफ झुक गया, तो फिल्म के साथ वो नाइंसाफ़ी होगा, लोगों के साथ नाइंसाफ़ी होगा, और मैं करना नहीं चाहता हूँ। वेल, विवाद शुरू हुआ है, मैंने सुना मध्य प्रदेश भोपाल में कुछ लोगों ने पुतले वगैरह जलाए हैं मेरे, सुनने में आया है, शायद आगे भी हो। और उनका दावा है कि वो गांधी जी को बहुत मानते हैं, गांधी जी को आदर्श मानते हैं, कांग्रेस के लोग हैं, सुनने में आया है ऐसे। तो मुझे हैरानी होती है जो गांधी जी को मानते हैं या उनके आदर्श को मानते हैं वो ऐसा काम नहीं कर सकते। गांधी जी को मानने वाले कभी सड़क पर आग और लाठी लेके नहीं उतरेंगे। तो इसी से पता चलता है कि actually they don't believe in Gandhi. तो लड़ाई किस बात की, नाराजगी किस बात की? और फिल्म देखी नहीं है, सिर्फ ट्रेलर पे ये रिएक्शन कर रहे हैं। तो इससे पता चलता है कि उनका पर्पस कुछ और है, उनका मकसद कुछ और है। एज अ फिल्म मेकर, जैसे मैंने पहले भी कहा, हमने दोनों के साथ न्याय किया है। जहाँ तक लोगों का सवाल है, मैं लोगों से यही प्रार्थना करूंगा कि फिल्म देखने आए, कोई ओपिनियन लेके नहीं आए, सोच के नहीं आए, ओपन माइंड से आए। और जो भी ओपन माइंड से आएंगे, फिल्म देखेंगे, वो खुश होके जाएंगे। क्योंकि जितने प्रीव्यू हमारे हुए, इंक्लूडिंग सेंसर, एक भी किसी ने भी कंप्लेंट नहीं किया है कि यार गांधी जी का अपमान हुआ है या godse के साथ हमने गलत किया है, एक ने भी कंप्लेंट नहीं किया है।